प्रधान मंत्री मोधी आज संसद में धन्यवाद प्रसाब पर जवाब देंगे संसद सत्र का आज सात्वा दिन है राज़पती के अभी बाशन पर धन्यवाद प्रसाब पर चर्चा चल रही है प्रधान मंत्री मोधी लोगसभा में धन्यवाद प्रसाफ पर जवाब देंगे आपको यह यह भी जानकारी देदे कि पीमोधे लोगसभा में शाम चार बजे के आसपास चर्चा का जवाब देंगे ठेनवाद प्रसाफ सोंबार को शुरूई चर्चा देर रात तक चलती रही चर्चा में नेताप्रति पक्ष राहूल गांधी ने पले अपनी बात रखी थी लेकर हिंदोतु, आयोध्या, जमु कश्मीर, अगनी बीर समय कई हैं मुद्दों को लेकर सरकार को खेरा के हिंदो सरकार पर निशाना साधा और संपव है कि आरोपो का प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जवाब देंगे क्योंकि कल ही राहूल गांधी से बोले थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कि पूरे हिंदू समाच को हिंसक कहना बेहर गभीर विश्या तो अब ये कहना भी गलत नहीं होगा जिस तरीके से कई बाते ऐसे कह जाते हैं राहूल गांधी तो फिर मुसीबत में घिर जाते हैं और इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है अब ये कहा जा रहा है कि मुसीबत में है राहूल गांधी ये हम नहीं कह रहे हैं दरसल राहूल गांधी के इंदू वाले बयान पर लिखित शिकायत लोग सभा में अब पत्टी जनक बयान पर पटना की गांधी मैदान थाने में आवेदन भारती जनता युवा मोचा प्रदेश प्रवक्ता कृष्टना सिंग कल्लू ने लिखेत शिकायती लिखा संसद में राहूल ने भगवान शिव की तस्वीर को अपमान जनक ठंक से दिखाया कई धार्मिक चुत्रों को प्रदर्शित किया यह अशोपनिया है इससे सनातन धर्म को मानने वाले लोगों को खेस पहुची राहूल गांधी सोमवार लोगसभा भाशन प्रक्रत चलिए पिसार से समझ लेते हैं तरसल 45 मिनिट तक बहुत अच्छा बोले राहूल गांधी यह हर कोई कह रहा है जब बोलते हैं राहूल गांदी पूरी तयारी के साथ आते हैं तो अच्छा बोलते हैं और 45 मिनट ऐसे ही चलता रहा लेकिन एक बार फिर से पट्री से उतर गए राहूल और अब लोग सभा से ही राहूल का निशकासन भी हो सकता है ये सवाल खड़ा हुँ रहा भाजपा ने राहूल के निशकासन के तयारी पूरी कर ली है अभी नेतर पतिफख्ष की जिवदारी निपा रहे हैं राहूल के भाशन के खानूनी पहलूं का अध्यन हो रहा है कि क्या नियमों की पालना की गई है कानूनी पहलों पर क्या उनका भाशन सही उतरता है इसके बाद राउल के खलाव लोग सभा में कोई बड़ा ख़दम उठाया चाह सकता है यह भी जानकारी मिल रही है आखर अपनी ब्लॉक हाट और ब्लॉक ओल्टी में से कब बाहर निकलेंगे राहुल गांदी यह भी सवाल खड़ा हो रहा है राहुल गांदी ने भाज़पा को बैठे बिठाए इंदोत उपर गांधी परिवार और कॉंग्रेस को घरने का मुद्दा दे लिया है और पूरे आइनजियाई गचपंदन को लाकर खड़ा कर दिया है डिफेंसिव मोट में लेकिन क्या इस चनौती के लिए भी वो तयार है और भारती जंता पाते अगर इन खानूनी पहलों को देखती है और अगर अध्यन करती है और उसमें अगर सही नहीं पाए जाते राहुल गांदी तो फिर उनका निशकासन सलसल सित्त है इस वेच ये भी जानकारी मिल रही है कि उन पंतालिस मिनिट के बाद जो कुछ कहा राहुल गांदी ने जब उन पा त्री से नीचे उदर गए तो उनके कुछ हिस्सों को एटाया जा सकता है लोगसभा के रिकॉर्ड से भाशनों के कुछ हिस्सों को हटा भी गया है ये भी जानकारी मिल रही है और राउल गांधी के इंदू इंसक वाले बयान को अटा दिया गया अगनी वेर सेना की नहीं पीमो की योजना वाले बयान भी हट गए है अडानी अंबानी पर की गए टिपनी भी रिकॉर्ड से बाहर हो गई है लोगसभा रिकॉर्ड से कुछ हिस्से हटाने पर राउल गांधी बोले कि सच्चाई को रिकॉर्ड से हटाया नहीं जा सकता सच को दबाया नहीं जा सकता सच्चाई सच्चाई होती है उसे मिताया नहीं जा सकता जो कहना था वो मैंने कह दिया